नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatta डॉट कॉम। 2013 में हैदराबाद में हुए धमाके में शामिल yasin bhatkal को NIA कोर्ट ने दोषी करार दिया है। भटकल समेत भारतीय मुजाहिदीन के 5 और आतंकवादियों को इस मामले में दोषी करार दिया गया है। वहीं इस मामले में स्पेशल कोर्ट 19 दिसंबर को सजा सुनाएगी। यह पहली बार है जब किसी भारतीय मुजाहिदीन आतंकी को दोषी करार दिया गया है। आपको बता दें कि 21 फरवरी 2013 में हैदराबाद का दिलसुखनगर इलाका दो सिलसिलेवार धमाकों से दहल गया था। यह दोहरे धमाके में 18 लोगों की मौत हुई थी और 131 से ज्यादा लोग घायल हुए थे। 24 अगस्त 2015 को इस मामले में ट्रायल शुरू किया गया था। अदालत में दायर की गई चार्जशीट में कुल 6 आतंकवादियों का नाम था, जिनमें से पाकिस्तानी नागरिक समेत 5 आतंकियों को गिरफ्तार किया गया था। वहीं इस मामले में मुख्य आरोपी और षड्यंत्रकारी रियाज भटकल अभी भी फरार है। अब तक के लिए इतना ही। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta डॉट कॉम।